Friends, welcome to Student Pedia. काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आई है झारखंड बीएड के रिगार्डिंग। किसी भी कॉलेज में आप बीएड करना चाहते हैं 2024 में तो आपको देना होता है एंट्रेंस एग्जामिनेशन। झारखंड में किसी भी कॉलेज में जो कि गवर्नमेंट से एफिलेटेड है या गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड है, उसमें अगर आप एडमिशन लेंगे तो यहाँ पर आपको एंट्रेंस एग्जामिनेशन देना होता है। एंट्रेंस एग्जामिनेशन में जितना स्कोर करेंगे उसमें आपको मिलती है C M L ranking, category ranking. उस रैंकिंग के बेस पर आप करते हैं काउंसलिंग और उसके बाद होता है आपका एडमिशन। याद रखें, यहाँ पर कई लोग पूछते हैं कि क्या डायरेक्ट एडमिशन हो जाएगा इधर उधर किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में, तो देखिए यूनिवर्सिटी जो कि प्राइवेट है वो अपना एडमिशन देगी आपको, पर अगर आप कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, झारखंड की यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आपको एग्जामिनेशन देना होता है। अब एग्जामिनेशन की स्टार्ट डेट कब है? 15 फरवरी, और जो है कब तक चलेगा? ऑनलाइन लास्ट डेट है 15 मार्च, यानी 15 मार्च तक एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर लेना है आपको। आ एक्सटेंड करती है, एक्सटेंड का वेट आप ना करें। यहाँ पर एक्सटेंड की जो है अगर वेट करें, एक्सटेंड नहीं हो तो ऐसे में एग्जामिनेशन आप नहीं दे पाएंगे। एग्जाम डेट 21 अप्रैल, बहुत कम टाइम यहाँ पर दिया गया है, पर क्या ये एक्सटेंड होगा? बिल्कुल चांसेस एक्सटेंड होगा, पर जो है कोशिश करेंगे आप इसी टाइम पर तैयारी करके एंट्रेंस एग्जामिनेशन देने की, क्वालिफाई करने की, अच्छा स्कोर लाने की। यहाँ पर जो है आपको पता होगा जैसे ई सी बी के साइट में जो है जाके फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। वीडियो कैसे फॉर्म फिलअप करनी है उस पर मैंने बना दी है। Student Pedia सर्च कीजिए, how to fill the application form या एप्लीकेशन कैसे भरे, Student Pedia बस मेंशन कर दीजिएगा, बहुत सारे वीडियोज़ आपके जो है सर्च लिस्ट में आ जाएंगे। सर्च लिस्ट में आने के बाद कोई भी वीडियो आप देख सकते हैं। और जो है यहाँ पर आपका एग्जामिनेशन जो है वो एम आर सीट पे होगा। वो एम आर सीट यानी एक सीट दी जाती है जिसमें आपको गोल गोल करना होता है, यानी यहाँ ब्लैक मार्क करना होता है। और डेट जो है आप जान गए होंगे यहाँ पर। और जो है आपको बतला दूँ कितनी, कितने जो है आपको फ़ी यहाँ पर देनी है। जनरल कैटेगरी से एक हज़ार रुपये, अगर ओबीसी कैटेगरी है 750, और कोई भी महिला है, फीमेल कैंडिडेट है या S T S C category से आप बिलोंग करते हैं, मात्र पाँच सौ रुपये आपको देने होंगे। मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन है, आप जो है ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करके पैसे कटा सकते हैं, कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ परीक्षा केंद्र की बात करें तो बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट जैसे रांची, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, दुमका, पलामू जिला देखने को मिलता है, जहाँ एग्जामिनेशन आप जाकर दे सकते हैं आसानी से। जो भी क्लोजेस्ट हो वो लीजिए, एग्जामिनेशन देने जाना होगा आपको, और वह एग्जामिनेशन आपका दो घंटे का होगा। और यहाँ पर दो घंटे में जो है आपको बता दूँ सौ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कौन कौन से टॉपिक है सिलेबस वाली वीडियो देख लीजिएगा, बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन करा है। सिलेबस कैसे सर्च करना है, Jharkhand BEd syllabus Student Pedia, Student Pedia आप बस मेंशन करें, वहाँ पर आपको बहुत सारे एक्सप्लेनेशन मिल जाएंगे कि सिलेबस कैसे कवर करें, सिलेबस में क्या-क्या पूछा जाता है। और साथ में आपको बता दूं स्टडी मटेरियल का, स्टडी मटेरियल मेरे पास मिलता है जिससे आप क्वालिफाई कर सकते हैं झारखंड एग्जामिनेशन। साथ में कोई भी एग्जामिनेशन जो कि आपका इंडिया में होता है वो बीएड से रिलेटेड है तो आप क्वालिफाई कर जाएंगे। मात्र टू हंड्रेड रुपीज़ में आपको सारे मटेरियल मिल जाएंगे जो कि कम दाम है अगर आप ऑफलाइन लें उतने मटेरियल, क्योंकि यहाँ पर पीडीएफ फॉर्म में होते हैं और अच्छे क्वालिटी के पीडीएफ्स होते हैं, इसलिए आपको कम दाम में देखने को मिल जाएगा। साथ में यहाँ पर प्रैक्टिस सेट होती है जिससे आप आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हैं। और जो है ऑफलाइन लेंगे तो दो हज़ार तीन हज़ार का मटेरियल वो आएगा।
क्वालिफिकेशन 45 मार्क्स, 45% मार्क्स होने चाहिए। अगर आपके पास 45% मार्क्स है तो हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या यहाँ पर एलिजिबल होते हैं वो लोग जो यहाँ पर अभी जो है परस्यू कर रहे हैं कोर्स, यानी इनकी रिजल्ट नहीं आई, क्या वो दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं। एक साल आपको बर्बाद नहीं करना। पहले हुआ करता था कई लोग जो है यहाँ पर बर्बाद करके एक साल वेट करके दे, दे देते थे, ऐसा नहीं करना आपको। आपको जो है यहाँ पर जो है बता देना है कि हम पास्ड हैं। अगर वो ऑप्शन नहीं होगा वहाँ पर कि यहाँ पर आप जो है कंटिन्यू कर रहे हैं, अभी पढ़ाई कर रहे हैं, परस्यू कर रहे हैं, रिजल्ट नहीं आई, इसका ऑप्शन नहीं देता है, तो आपको पास कर देना है। आप करना क्या होगा, पास करने के बाद जब आपका एडमिशन होगा, जो कि बहुत लेट में होता है, तब तक सबकी रिजल्ट आ जाती है। काउंसलिंग वगैरह होते होते जनवरी तक काउंसलिंग चला है, अभी जनवरी तक जो है काउंसलिंग चला है, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सक-, लगा सकते हैं सबकी यहाँ पर डिग्री वगैरह आ जाती है। उसकी चिंता मत कीजिएगा, एग्जामिनेशन बिल्कुल दीजिएगा। कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूरत होते हैं, ऑलरेडी मैंने एक्सप्लेन कर दिया है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होंगे। ये दस्तावेज जो है बाद में आपको दिखाना होगा, काफ़ी टाइम है उसके लिए, पर अभी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी करें, एंट्रेंस एग्जामिनेशन की सिलेबस की तैयारी करें, और जो है सिलेबस नहीं मिल रहा है तो कमेंट करके बताइए, मैं लिंक नीचे दे दूंगा। और जो है जो फ़ोन नंबर दिया गया है नीचे व्हाट्सअप का, उस पर कॉल करके आप स्टडी मटेरियल ले सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट करना होगा, सेफ मोड है और जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। Thanks for watching, best of luck.